अभिनेता गोविंदा के प्रश्चन्सक और शुप चिंतक इस वक्त काफी जादा चिंता में दरसल हाली में गोविंदा को खुद की गंद से गोली लग गई थी मंगलवार की सुबा दुरघटना वश अपनी ही लाइसेंसी रिवॉल्वर की गोली लगने के चलते अभिनेता घायल हो गई थी इसके बाद अस्पताल में उनका उपचार चल रहा था वहीं उनकी फैन्स अभी जानना चाहते हैं कि उनकी सेहत अब कैसी है और उन्हें आखिरकार अस्पताल से कब चुट्टी मिलेगी वहीं इसको लेकर आप सबसे बड़ा अपडेट सामने आ रहा है गोविन्दा ने खुद अपने फैन्स के लिए अपने हेल्थ अपडेट दिया और उन्होंने बताया है कि कब तक उन्हें अस्पताल से चुट्टी मिल पाई कि चले आपको सुनाते हैं गोविन्दा का वो सिर्फ इतना है इसके अलावा गोविन्दा के भाई कृति कुमार ने भी उनके हेल्थ को लेकर अपडेट दिया है चलिए आपको सुनाते हैं उनके भाई कृति कुमार ने उनके हालत को लेकर क्या कुछ का है तर कैसी तब इतना प्यार है और इश्वर की कृपा है और नेरा भाई मेरे ख्याल से उसने जीवन में भला ही भला किया है सबका तो इश्वर जो है हम लोगों के साथ है जल्दी उनकी तब ठीक हो गई है आज काफी ठीक है वो और ऐसा लगता है कि एक तो दिन में और अच सकते हैं और रुकेंगे और देखेंगे मतलब जीना क्योंकि वो सोच उनको पता नहीं था कि गहाव थोड़ा सा गहरा गाव है लेकिन है तो उसमें एक दो दिन और टाइम लग सकता तो लेकिन सब लोगों की सब इच्छा है एश्वर की कृपा है आप लोग सब का बहुत आप लोग हमेशा हम लोगों कि कुद दुख में साथ खड़े रहते हैं बहुत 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 दने वादा आते हैं वह आपको बता दें कि जब गोविंदा के साथ यह हाथा हुआ था तब उनकी पतनी सुरीता आहुजा उनके साथ मौजूद नहीं थी वह आउट अफ आपको बता दें कि गोविंदा के फैन्स अब इस आश्र में हैं कि जल्धी आक्टर स्वस्थ होकर अपने घर लोटेंगे है वहीं गोविंदा के हेल्थ अपडेट पर अगर आपके वन में भी कोई सवाल हो तो हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह के तमाम खबरों को जानने के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रही है पंजाबकेसरी.com